नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट प्रजापति vikas और आप देख रहे हैं जैन एजुकेशन यूट्यूब channel. आज इस वीडियो में हम बात करेंगे dermiford cream के बारे में। dermiford cream के क्या उपयोग हैं, स्किन की कौन-कौन सी बीमारियां हैं जिसके इलाज में ये क्रीम लगाते हैं और लगाने के बाद इसके कौन-कौन से साइड इफ़ेक्ट देखने को मिल सकते हैं, मार्केट में ये कितनी प्राइस में मिलती है और लगाने का तरीका क्या है, पूरी डिटेल से इस वीडियो में हम बात करेंगे। तो वीडियो को बिना स्किप के पूरा देखेगा और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, ऐसी नई नई वीडियोस आपको मिलती रहेगी। तो सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पर इस क्रीम के बारे में। तो dermiford इसका ब्रांड नेम है और लीफोर्ड इसको बनाती है और इसके अंदर देखिए कीटोकोनाजोल, नियोमाइसिन और इसके अलावा टोलनाफ्टेट है, क्लोबेटासोल प्रोपियोनेट है और आइडोक्लोर हाइड्रोक्सीक्विनोलिन है इसके अंदर। तो ये इतनी सारी मेडिसिन इसके अंदर कॉम्बिनेशन में दी गई है। सबसे पहले अगर हम बात करें तो यहाँ पर कीटोकोनाजोल है इसके अंदर, टोलनाफ्टेट है और आइडोक्लोर हाइड्रोक्सीक्विनोलिन है। ये तीनों ही मेडिसिन इसमें जो fungal infection के इलाज में काम आती है। जब भी स्किन पर fungal infection होता है तो उसके इलाज में ये क्रीम लगाते हैं। और स्किन में जैसे कि दाद हो जाते हैं, खुजली होने लगती है, जलन होने लगती है, पैरों की अंगुलियों के बीच में भी खुजली होती है, जलन होती है, जिसको एथलीट फुट कहा जाता है, तो उसके इलाज में ये क्रीम लगाते हैं। और जब भी गर्मी की वजह से या नमी की वजह से fungal infection होता है, दाद हो जाते हैं, रिंगवर्म होते हैं और उसमें अगर खुजली हो रही है, जलन हो रही है, तो उसके इलाज में ये क्रीम लगा सकते हैं। इसके अलावा इसमें नियोमाइसिन है जो कि एंटीबैक्टीरियल है। एंटीबैक्टीरियल मतलब जब भी बैक्टीरिया की वजह से अगर इन्फेक्शन होता है तब भी उसके इलाज में dermiford cream यूज़ की जा सकती है। इसके अलावा इसमें क्लोबेटासोल प्रोपियोनेट है जो कि एक स्टीरॉयड है और जब भी त्वचा पर जलन होती है, लालिमा हो जाती है, खुजली होने लगती है, रेडनेस हो जाती है, तो उसके इलाज में जो क्रीम है ये लगा सकते हैं। तो कुल मिला के अगर चेहरे पर, हाथ में, पैर पे कहीं पर भी अगर खुजली होने लगती है, दाद हो जाते हैं, सूजन आ जाती है और उसमें लालिमा हो जाती है और ईचिंग भी होने लगती है, तो उसके इलाज में ये जो dermiford cream है ये लगा सकते हैं। अब ये जो क्रीम है ये पंद्रह ग्राम की क्रीम आती है, लीफोर्ड इसको मैन्युफैक्चर करती है। और इसके साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो इसके कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट हैं जो ज़्यादातर इस क्रीम को लगाने के बाद देखने को मिलते हैं, लेकिन जब आप क्रीम को बंद करते हो तो उसके बाद आपको ये जो साइड इफ़ेक्ट है देखने को नहीं मिलते हैं। तो जब भी जिस पार्ट पर आप ये क्रीम लगाते हो वहाँ पर लालिमा और जो खुजली है या फिर जलन हो सकती है। कुछ ही कॉमन इसके साइड इफ़ेक्ट है, ज़्यादातर ये साइड इफ़ेक्ट देखने को नहीं मिलते हैं। इसके कॉम्पोजिशन में देखिए, इसके अंदर कीटोकोनाजोल है, नियोमाइसिन सल्फेट है और आइडोक्लोर हाइड्रोक्सी क्विनोलिन है, टोलनाफ्टेट है और क्लोबिटासोल प्रोपियोनेट है। इसके अलावा इसमें प्रिजर्वेटिव क्लोरोक्रिसोल ऐड किया गया है और क्रीम बेस ऐड किया गया है। और ये क्रीम दोस्तों आपको डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही लगानी है, बिना डॉक्टर की सलाह के आपको कोई भी मेडिसिन यूज़ नहीं करनी है। इसके ऊपर वार्निंग भी दी गई है और ये शेड्यूल एच प्रिस्क्रिप्शन की ड्रग है, एक्सटर्नली इसको यूज़ करना है। अब बात कर लेते हैं इसको लगाने के तरीके के बारे में, किस प्रकार से इसको लगाया जाता है। तो जिस पार्ट पर दाद हुए हैं या fungal infection हुआ है, रिंगवर्म हुए है, खुजली जलन हो रही है, तो सबसे पहले तो उस पार्ट को आपको साफ़ करना है गर्म पानी से। गर्म पानी से साफ़ करने के बाद उसको सूखने देना है और उसके बाद उतनी ही क्रीम आपको लेनी है जितनी उस भाग पर जहाँ पर दाद हुआ है, खुजली हो रही है, वहाँ पर लगा सकते हो। और हल्के हाथों से वहाँ पर एक या दो सेकंड तक आपको लगाना है, फिर उससे मालिश करनी है। ज़्यादा ज़ोर से मालिश भी नहीं करनी है, हल्के हाथों से मालिश करनी ताकि उसका जो गरम गर्माहट वहाँ पर हो और जो क्रीम है वो थोड़ी सी मेल्ट हो जाए। इस प्रकार से क्रीम को लगाते हैं और आप उम्मीद करता हूँ वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगा। चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, ऐसे ही नई नई वीडियोज़ आपको मिलती रहेगी। और लास्ट में हम देखिए दोस्तों बात कर लेते हैं इसकी प्राइस के बारे में, कितनी प्राइस इसकी है। तो ये नाइन्टी रुपीज़ की मिलती है मार्केट में। सो आई होप वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगा। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके देखिएगा, ऐसी ही नई नई वीडियोज़ आपको मिलती रहेगी। धन्यवाद।